प्रस्तो थे कारक्रम पोस्ट बॉक्स नंबर 111 लगभग समय जितना ही प्राची सूर्य जितना ही तेजस्वी और आकाश जितना ही विशाद हमारे भारत देश का इदिहास ज्यान विज्यान और समृध्धी से सजाई दिहास शौर्य आध्यात्म और कलाकारी से छलकता इदिहास अंग्रेजी हुकूमत ने देश को बेडियां पहनाई एक हुए सब दिवाने देश के आजादी की अलक जगाई लाठी एनक वाले ने सप्त्याग्रह अनोखा छेड़ा अंगिनत बलिदानों के बाद ये देश विदेशियों ने छोड़ा लोख पुरुष ने लोहे सा अखंड बनाया भारत आजादी की नीव पर खड़ी हुई ये भव्य इमारत तभी आजादी ने कहा मैं मन्जिल नहीं हूँ राह हूँ अभी तुम्हें शुरुवात हूँ आज़ुनिक भारत के शिल्पियों ने दिशा दिखाए उनके एक एक कदम के साथ देश ने एक छलान लगाए सपेरों का देश जिसे कहते थे वही पहले प्यास में मंगल तक पहुँचा मेक इन इंडिया इन तीन शब्दों ने दुनिया में हमारा नाम किया उचा आज हर घर में बिजली है हर हाथ में मुबाइल फोन है हर जेब में डिजिटल पहचा हर खाते में डाइरेक्ट बेनिफिट हर रसोई में स्वच इनधन और हर आवास में इज़द घर है स्वच्छता और योग नए भारत के संसकार है वसुधैव कुटुम्ब का पूरा विश्व हमारा परिवार है अंग्रेज कहकर गए थे हमारे जाने के बाद देश तुम्हारा बिखर जाएगा नहीं सोचा था उनोंने कि भारत विश्व के सबसे विशाल लोकतंत्र के रूप में निखर जाएगा आज भारत एक है अखंड है और सबसे देजी से आगे बढ़ती आर्थविवस्था है आत्मा निर्भाष भारत ये एक प्रकार से शब्ट नहीं ये आज एक सो तीस करोर देश वाच्छों के लिए मंत्र बन गया आईए मनाते हैं स्वतंत्रता, एकता, विकास और लोकतंत्र के 75 साल 2022 में भारत अपनी आजादी के 75 साल पूरे करेगा आईए इस महा पर्व की तैयारी में जुट जाते हैं आईए बनाते हैं आत्मनों नर्भर भारत आईए मनाते हैं भारत की आजादी का अम्रित महँच्षव भारत की आजादी का अम्रित महँच्षव देश के स्वतंतरता के 75 वर्ष पूरे होने का महँच्षव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 में आज इसी पर हम चर्चा करेंगे अलग-अलग शित्र की विभूतियों से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इस कारक्रम में मैं हूँ चैनेंद्र देविया सजनों लंबे संखर्ष के बाद 15 अगस्त सन 1947 को भारत देश आजाद हुआ आजादी की बड़ी खीमत इस देश ने चुकाई है लाखों देशवासियों ने इस स्वतंतरता के लिए अपना सरवस्व निवचावर किया अपना बलिदान दिया तब कहीं जाकर भारत भूमी से ब्रटिश हुकुमत का सूर्य अस्थ हुआ और फिर जो नया सूर्य उदित हुआ उसमें भारत की अस्मिता की चमक थी भारत के अभिमान की दिवरता थी और स्वाभिमान की रोश्णी और उसी प्रकाश में भारत ने 75 वर्षों की ये गौरोशाली आत्रापूरी की आजादी का अम्रित प्रदान करने वाले ऐसे राष्ट भगतों को नमन ऐसा लग रहा है जैसे आजादी के असंख संगर्ष असंख बलिदानों का और असंख तपस्याओं की उर्जा पूरे भारत में एक साथ पुनर जागरुत हो रही है मैं इस पुन्य अवसर पर बापू के चरणों में अपने स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं मैं देश के स्वाधिंता संगराम में अपने आपको आहूत करने वाले देश को नेत्रुत्व देने वाली सभी महान विभुत्यों के चरणों में आधर पुर्वक नमन करता हू मैं उन सभी वीर जवानों को भी नमन करता हूँ जिनोंने आजादी के बाद भी राष्ट रक्षा की परंपरा को जीवित रखा देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिये शहीद हो गए जिन पुन्य आत्माओं ने आजाद भारत के पुन्य निर्मान में प्रगति की एक एक इट रखी 75 वर्ष में देश को यहां तक लाए मैं उन सभी के चर्णों में भी अपना प्रणाम करता हूँ साथियों जब हम गुलामी के उस दौर की कलपना करते हैं जहां करोडों करोडों लोगों ने सद्यों तक आजादी के सुबह का इंतजार किया तब यह एसास और बढ़ता है कि आजादी के 75 साल का उसर कितना आयतिहासिक है कितना गवरव शाली है इस परव में शास्वत भारत की पनमपरा भी है स्वाधिन तासंगराम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवान्वित करने वाली प्रगती भी है आजादी का अमरित महुत्सो का शुभारम माननी अप्रधानमंत्री शीनरेंद्र मोधी ने बीते 12 मार्च को एहमदाबाद में किया था 15 अगस्त 2022 से 75 सप्ताह पूर्व यानि 12 मार्च को इसका शुभारम होने के पीछे भी एक विशेश अविपराय था एक क्यानवे वश पूर्व 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने एहमदाबाद के साबरमती आश्रम से नमक कानून के विरोध में अपनी दांडी यात्रा की शुरुवात कर सबने अवग्या की नीव रखी थी एहमदाबाद में साबरमती आश्रम के ट्रस्टी कार्तिकिये सारा भाई का मानना है नादी मार्च was this very unique way in which he communicated in times when none of our communication mechanisms which we have today were existing but he could still catch and he could reach people all over the world to show the absurdity of the British system and their taxation he didn't take the simplest route he took one which went round in 24 days so these are people who are stewing in terms of why should they take an action now or not so he was someone who could in a very genuine sense communicate and touch people on critical issues but in a way which people could understand and today we need to do that अपने 81 सहयात्रियों के साथ प्रते दिन 16 किलोमीटर की पैदल यात्रा करते हुए 25 दिनों में कुल 386 किलोमीटर की यात्रा पूरी कर 6 अप्रेल को बाबू और उनके सहयात्री गुजरात के नवसारी में एक छोटे से गाओं दांडी पहुँझे थे इस संयोग ने अमरित महुत्सव की गरिमा को नए आयाम दिये साथियों अमरित महुत्सव का सुभारम दांडी यात्रा के दीन हो रहा है उस एक्तिहासिक छन को पुनरजीवित करने के लिए एक यात्रा भी अभी शुरू होने जा रही है यदबूत संयोग है कि दांडी यात्रा का प्रभाव और संदेज भी वैसाही है जो आज देश अमरुत महुत्सव के माद्यम से लेकर आगे बढ़ रहा है गांदी जी की इस एक यात्रा ने आजहादी के संगर्ष को एक नई प्रेणा के साथ जन जन से जोड दिया था इस एक यात्रा ने अपनी आजहादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुँचा दिया था और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आजहादी के आगर्ष के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संसकारों का भी समावेश था हमारे हाँ नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे हाँ नमक का मतलब है इमानदारी हमारे हाँ नमक का मतलब है विश्वास हमारे हाँ नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दौर में नमक भारत की आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मन निर्वरता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्वर हो जाना पड़े गांधी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नफ को पकड़ा और देखते ही देखते ही आन्दोलन हर एक भारतिय का आन्दोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल्प बन गया आजादी का अमरित महत्सो पंद्रह अगस्त दोहजार तेईस तक चलने वाला एक विलक्षुन और प्रेरकायो जन होगा प्रधान मंत्री शी नरेंद्र बोदी की आकांक्षा है ये महत्सो एक जन आंदोलन बनकर न्यू इंडिया यानि नए भारत के सप्टे को साकार करने के लिए हम सब की प्रिर्णा बने केंद्रिय सूचनायों प्रसारण मंत्री श्री प्रकाश यावडेकर का मानना है जब ये सब का महत्सो बनेगा तब ये देश एक नई गौरो गाथा लिखेगा हम देश को आगे ले जाएंगे ये देश का एक नया रूप दुनिया के सामने लाने के लिए और उसमें हमें ही अभिमान होगा और इसलिए ये काम सब को मिलके करना है देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण घड़ी है कि हम आजाद कैसे हुए आजाद होने के बाद हम कहां तक आ पहुँचे और आने वाले 25 साल में हम कहां तक पहुँचेंगे तो पहले आजादी के लड़ाई का स्मरण आज तक आजादी के बाद जहां पहुँचे है उसका अवलोकन और आने वाले 25 साल में क्या करेंगे इसका संकल्प यही उद्देश इसी उद्देश चर से यहाँ आजादी का अम्रूत मोच्छोव देश भर में आने वाले 2-2 साल मनाय जाएगा प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी के नए भारत के निर्माड की परिकल्पना क्या है? संकल्प क्या है? बदा रहे हैं कि इंद्रियों संस्कृतियों पर एटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्रीपरलाज सिंग पतेल हर किसी को अपना कुटम भी मान कर पहुचाया है हम स्वत्रियों की भासा इसलिए बोलना चाहते हैं कि हमारी आने वाली पीड़ी और हमारी नसलें दीनता की भासा ना बोलें बेसामर्थ और शम्रत्दी का व्याकरन पढ़ें पिधानमंत्री का कहना है देश दबाजादी का स हर दिल में होगा आजादी का अमरित महत्सो के आयोजन में भारत सरकार का संस्कृति मंत्राले नोडल मंत्राले की भूमिका में है इसके लिए राष्टी अस्तर पर एक उच्छ तरिय समिति का गठन भी किया गया है जिसमें देश भर से अलग-अलग शेत्रों की विभूति कि 75th anniversary जो आ रही है बड़ा important landmark होता है किसी भी नेशन की history में तो इसको कैसे अच्छी तरह मनाया जाए और यह सिर्फ एक जशन या सिर्फ celebration या events नहों बलकि बहुत ही important landmark यह सूचित करें कि India इस वत कहां पहुँच चुका है इस तरह हम लोगों इस देशवासियों को प्रेरिद भी करें और इसको जशन तो ज़रूर मनाये लेकिन साथ-साथ कुछ ऐसे संकल्ब भी करें कि विश्व सच पे और देखे कि भारत 75 वर्षों में कहां से कहां पहुँच चुका है हमने क्या-क्या पाया है और हमें और नेशनल कमिटी बनी हर वाक अफ लाइफ से उसमें मेंबर्स हैं हमारे स्पोर्ट्स परसंस भी है पुलिटिकल लीडर्स भी है आटिस हैं बिजनस लीडर्स हैं में कोइंसिदेंस भी है कि जब हम पचछतर वर्ष पूरे करने वाले हैं 2022 में 15 अगस को तो यह सोच थी कि उस एक इंपॉर्टन लैंडमार्क हमें डांडी सत्याग्रह का मिला तो फिर इसले प्रदानों तुझी ने तैकिया कि इसी से हम अपना शुभारम करेंगे और आगे बहुत सारे कारेक्रम हैं हमने काफी राजियों से अल्ड़ी हमारी बातचीत हुई है हमने उनको पत्र लिख की तैयारी भी बड़े जोर शोर से हो रही है और इसमें जैसा होता है ना कि सिर्फ एक प्रोग्राम हो गया कल्चल इवेंट हुआ वो तो होगा ही होगा साइकल रैलिया होंगी मैने थान होंगे क्योंकि इन सब चीजों से लोग जुडते हैं एक जन भागीदारी होती है टू ओ जिसको हम कह सकते हैं विजिन क्या होना चाहिए हमार इस सब पर बहुत सारे प्रोग्राम्स बने वाले है महत पॉलिसी भी गाइड होंगी इस से देखे यूद को कनेक्ट करना सबसे बड़ा चालेंज है क्योंकि क्या होता है कि यह जो हमारी हीरोज होते हैं अब कुछ एक फ्रीडम फाइडर्स के अलावा हमारी यंग जेनरेशन जानती ही नहीं है कि किस किस ने कुरवानी दी है हमें यहां तर पहुंचाने के लिए कि आज हम इतना स्वतंत्र है और देखे मतलब लेडीज इतने आगे हैं हर शेत्र में हर तर ऐसे हमने कितनी अचीवमेंट की है तो यूथ को जोड़ना सबसे बड़ा चालेंज मुझे लगता है हमेशा तो उसके लिए काफी सारे चीजे हमने सोची आपकोस डिजिटल मीडियम एक जाहरा है एक मीडियम है जिसके थू हम एक होता है ना आइडियल्स प्रॉपगेट करना बहुत जरूरी है और इस वक तो बहुत ही जरूरी है पूरा विश्वर ऐसे दौर से गुजरा भी पैंडेमिक भी हुआ आपको मालूम है और हम लोग दीरे दीरे ऐसा करने की कोशिश करेंगे कि यूथ को ल है चूट दी और यह बस एक कहते हैं ना सरकारी प्रोग्राम वो बिलकुल नहीं हमें करना वेरी ओपन टो आइडियाज वी रेली वांट सजेशन की लोग सोचे कि हमें क्या करना चाहिए और इसलिए फीडम वाइटर्स अंसंग हीरोज को याद करना वो जो सीमित रह जाती थी हिस्ट्री वुक्स में उसको यूद के लिए लाने के लिए म्यूजियम जे बहुत अच्छा जर्या जैसे जो हमारी कल्चर मिस्ट्री का एक मैंडेट भी है जी तो हम काफी सारे नए म्यूजियम जैलप कर रहे हैं हमारी आपको आपने शायर देखा होगा टीमें नेता मैंजियम जे एक अच्छाम जी शायर जायर दीखा है काफी सारे डिजिटल एगजिबिट से आइप अच्कल से एक पुराना जो होता था तो नहीं जो हमारी को आपने आपजिश्यक्स रग दिये और बस नहीं ऐसा नहीं है आपको यूद को जोड़ना ही पड़ेगा आपक जो इतने सारे historical events से जुड़ा है, उसको as a cultural space हम लोग develop कर रहे हैं, वहां बहुत सारे छोटे-छोटे museums और एक आत्मनेवर भारत केंद्र भी हम बना रहे हैं, design center, तो इस तरह की काफी सारी programs, policies बहुत सारी है, और एक website का भी, उसको हम open करेंगे, कि लोग उसमें जुड़ें, और हमें ideas दें, और जिस तरह हमने गांदी जी की 150 भी जब यह anniversary मनाई थी, तो हमने कार्यांजली करके campaign launch किया था, यह कोई भी अपनी कार से बापू को शदांजली देना चाहिए, तो वो अपने video upload कर सकते हैं, उसी तरह हम, इसमें भी India 75 है, अमरित महुत सब, उसकी website, तो हम लोगों से कहेंगे कि आप किस तरह सोचते हैं, India 75, आपकी कल्पना क्या है, आपकी क्या विचार है, हमें क्या करना चाहिए, हर field में, मैं सच में मानती हूँ, आपकी करना चाहिए, हर आप, हर स्पोर्ट, हर तरह का फील्ड, नेशन मिल्डिंग में बहुत इंपोर्टन होता है, ऐसा नहीं है कि से पुलिटिकल लीडर से ही नेशन बनता है, मतलब पार्लमेंट से ही बनता है, हर स्पोर्स परसन, इसी तरह में बहुत सारे हैं, लता मंगेशकर जी से लेकर भारत रुपन अवाडीज हैं, तो हर शेत्र में योगदान होता है, हर इंपोर्टन परसन का, तो हम इन सबसे इंस्पायर होके ये जरूर कोशिश करेंगे, इसलिए हमने नेशन कमिटी में इतने सारे लोग को लिया है, कि ह हम इन से भी पूछें, और इनके अलावा आम जनता से भी पूछें, कि आप बताइए हमें क्या करना चाहिए, हमारे पास बहुत सारे आइडियास है, आइडियास की कमी नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि लोग भी हम तक पहुँचे, हम कॉंटेस्स करेंगे, बच्चों के ल आप क्या लेना चाहेंगे, बताइए, इंडिया के लिए आप क्या सोचते हैं, what is the next big thing, इंडिया अगर हम बोलते हैं, 2.0, 2.0, इंडिया 2.0 क्या होना चाहिए, next version of इंडिया क्या होना चाहिए, या वर्ड में हम इतने आगे पहुँच गहें हर जील में, आपके इसाब से क्या विजिन होना चाहिए, हमारे country के लिए, तो we will try our best, कि हर तरह से हम भी एक message लेके जाएं, youth तक और older generation तो हैं उन तक, और उनसे भी सुने, सिर्फ करें ना, सुने, उनसे जुड़े और कहें, आप बताइए, आप किस तरह का celebration का चाहिए, लंबा समय है, इसलिए हमें प् महत्सो से जुड़ी राष्ट्रिय समिति की एक महत्मूर सदसे हैं, प्रख्यात गुरू और नित्यांगना डॉक्टर सोनल मान सिंग, सोनल जी से जब इस बारे में चर्चा हुई, तो उन्होंने इस अमरित महत्सो की सोच को नए आयाम दिये, अमरित मंथन की जो कहानी है हमारी पुराणों में, कि अमरित वैसे ही नहीं मिलता, न जीवन में न सभ्यताओं को, अमरित को लाने के लिए, पाने के लिए, बहुत मंथन करना पड़ता है, बहुत महनत कोशिश करनी पड़ती है, और उसमें दोनों पक्ष, तारे पक्षों को जोड़ना पड़ता है, जैसे प्रधान मंत्री ने कहा कि एक भी भारत वासी इससे छूता न रह जाए, पचतर सप्तावों का, पचतर वर्ष के अमरित महुत्सव का आयोजन, बहुत ही शांदार तरीके से होगा, दुनिया चकित रह जाएगी, मुझे इसका पूरा भूती हैं, इस अमरित महुत्सों में वैसे तो देश और समाज से जुड़े हर पहलू को समाहित किया गया है, लेकिन आपके दृष्टी में, इसमें कला का क्या स्थान और क्या भूमिका हो सकती है या होगी? मेरी तो एक ही सोच रहती है कि हमारी कलाएं जो है भारतिया जिनको हम विद्या कला कहते हैं और हमेशा मैंने माना है, मैंने कहा भी है और ये बात जग जाहिए है कि किसी भी सभ्यता, किसी भी देश का प्राण उनकी कलाएं हैं, संस्कृती की परंपराएं हैं, बाकी सब च अजारों वर्षों से हम उसी का गुणगार करके आए हैं तो उसको और सशक्त बनाते हुए बहुत सारी हमारी जो कथाए हैं जो आज के संदर्भ में उतनी ही लागू होती है जितनी तब थी एक बात जैसे मेरे मन में आती है बार बार के हम जमुना की सफाई की बात करें गंगवद्रा हो महा हो तापी हो दर्मदा हो नदियों पे विशेश ध्यान इन पचत्तर सप्ताहों में दिया जाए और वो एक नई मुहीम शुरू हो अभी तक गंगा पर ध्यान इसकी है कि गंगा एक पिर से मैं कहूं तो इक शीजए आइडिया गंगा इस इन आइडिया लेकिन सारी नदिया गंगाएं हैं जो प्रवाहमान है प्रवाहित है वो हर एक नदि गंगा पानी की एक एक गून जिसके लिए हमें नदियों को फिर से प्रवाहित करने का काम करना पड़ेगा और इसमें जन अभियान की बहुत आवश्यक्ता रहेगी क्योंकि हम सभी का दायत्वा बनता है तो पानी की विशेशता और पानी कैसे साफ रखना क्योंकि समुत्र के पानी वो पीने लाइक बनाने में करोड़ों रुपे का खर्चा है जबकि भारतवर्ष नदियों से भरा हुआ है तो ये एक मेरा विचार रहा है कि इन नदियों के साथ जो जो कहा है तो इन सब की इतिहास को उजागर करते हुए नदियों को सफाई के अभियान के साथ जोड़ते हुए चलें एक बहुत बड़ी हमारे देश के लिए ये एक आशिरवात होगा दूसरा के कलाओं कलाकारों के लिए इस कोरोना पैंडेमिक के टाइम में बहुत ही मुश्किल हो चुका है कलाकारों को बड़े पैमारे पे जोड़ना पड़े गा जन्र चेतना के लिए कि जितना प्रधान मंत्री जी जब बोलते हैं तो लाखों करोनों काल खुले हो जाते हैं लेकिन साधारन जन्र मानस को जागरत करने के लिए उसको उच्छाहित करने के लिए उसमे पूरा पूरा लाभ देना पड़ेगा और छोटे-चोटे बड़े-बड़े जो भी रूपक है, दांस ड्रामाज है, उसमें ट्राइबल हो, यानि आदिवासियों के जंचातियों के नत्य संगीत हो, हमारे इतने लोक संगीत हैं, लोक कलाए हैं, लोक कथाए हैं, और हमारी प होना है भारत वर्ष का, वो कभी भी अच्छूता नहीं रहेगा, सब को लगेगा कि अधे, यह तो मेरे प्रदिश का, अच्छा, यह भी होता है, अभी तक अलग-अलग होता रहा है, ट्राइबल डांस तो शोभा का ट्राइबल डांस दिखा दिया, लोक कलाए हैं, लोक न जो द्रश्य है, you know, these are the visual arts, oral arts, सब उसमें संगीत, रित्य साहित, यह इतिहास, गुबोल, उपरतेश, सब जुड़ा हुआ होता है, इसका बहुत बढ़ आसर पड़ेगा, और जो हम एग भारत, शेष्ठ भारत की बात करते आएं हैं, वो भी इसी से थाबित भारंबार तो मेरा तो यह मानना है कि कला और कलाकारों का जितना ज्यादा इसमें वो रहे, भागे नारी रहे, वो तना ज्यादा यह दूर दूर तक फैलेगा अमरित महोटसो आयोजन समीती की एक और प्रमुक्ष सदस्य हैं, पदमिश्री से सम्मानित, खेल रतना वाड़ी, प्रक्यात पैराइथलीट दीपा मलिक को सुना, मैंने सांस्कृतिक मंत्राले के संयोजुगों को सुना, और जब मैंने इसकी पूरी परिभाशा समझी कि यह इंडिया एट 75 इसका क्या प्रती रूप रहेगा, तो मुझे बहुत एक सच कम्मू तो एक ऐसे खचा-खच भरे वे स्टेडियम की, जिसके अंदर एक भावना जटकर आरही होती है, जब हमारे सैनिक वहां परेड कर रहे होते हैं, तिरंगा उपर जा रहा होता है, तो पिलकुल एक वैसी सी भावना आई, मैं हूँ भी सैनिक परिवार से, तो बहुत कुट-कुट कर भड़ी गई है मेरे अंदर देश प्रेम की भावना, खिल उसका भी बस एक ही बरिभाशा है, देश प्रेम, देश भक्ति, मेरे काल से देश प्रेम ज़्यादा, क्यूंकि जब आप अपने मुल्क को प्यार करते हो, आप अपने देश से प्यार करते हो, आप किसी भी चीज से जब प्यार करते हो, तो आप उसको संभालना चाहते हो, उसे सवारना चाहते हो, उसे संजोना चाहते हो, उसकी सराहना करना चाहते हो तो ऐसा हमें करना है अब अपने देश के लिए दिपाजी आप स्वैम में एक यूथ आइकॉन है, यूथ के लिए एक प्रेणा है, इवाउं के लिए मागदर्शक है युवाओं को इस पूरे आयुजन के साथ चोड़ कर ये जो संसकार हैं, मुल हैं, आदर्श हैं, सोच है, परिकल्पना है उन तक और आने वाली पीडियों तक पहुँचाय जा सके इस दिशा में आपके क्या सोच है या आप क्या सलाह देती है देखिए आजकल का यूथ है, hashtag throwback Saturday, hashtag throwback Thursday तो ये मेरी का से उनके लिए hashtag throwback भी है और एक patriotism का challenge भी है तो बहुत अच्छा लगेगा जब सब आगे आएंगे और जो मुझे सबसे ज़्यादा एक्साइट कर रहा है कि हम नए-nए ideas देखना चाहते हैं तो मैं भी देखना चाहते हूं कि कितना innovative होने वाला है पूरा भारत या पूरे भारत के बच्चे, school, projects It'll be so exciting to see कि कि कितने नए-nए तरीके से मैं खुद, मैं तो खुदी रोध, दिन राज जब से मैंने meeting at night करी है कि मैं क्या करूंगी इन 75 हफतों में या मैं कम से कम हर हफते कोई एक ऐसी चीज करूं जो India at 75 की पांच तत्वों में से कोई एक element को लेके मैं उसको highlight कर सकूं तो शेक ये भी नए भारत का प्रतिरूप है कि एक महिला जो 30 वर्ष के आयू में paralysis में चली जाती है और लोग सोचते हैं उसकी जिन्दगी अंध हो जाएगी क्योंकि भारत में तो टैबू माना जाता है disability को लेकिन 20 साल बार्द वही महिला पेडल भी जीतती है और इतनी सशक्त हो जाती है अपने देश में खेल के कि वो एक दया घर भी बना लेती है अपने बलबूते पे तो ये भी तो अपने आपने भारत का बहुत बड़ा नया रूप है प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी के नित्रित्थों में भारत सरकार ने जिस भव्यता के साथ आजादी के अबरित महुत्सों को मनाई जाने की तैयारी की है उसकी परिकल्पना की है वो प्रधान मंतरी की सोच और अप्रोच के ही अनकूल है ऐसा मानना है वरिष्ट प उट्सव जो होता है उसमें लोगों की जो भागीदारी होती है वो उसका लेवल ही अलग होता है तो इस तरह से जिस तरह से कारिकरण की रूप रेखा बनाई गई है प्रदान मंतिर ने इसको जिस तरह से बुना ए जो उनका विजन है उसको देखते हुए लगता है कि 75 वी व तो आजादी की कीमत को समझें, देखिए आजादी जिन लोगों ने दिलाई दो-दो पीडियां लग देए, उन्होंने अपने जीवन का बनिदान दिया, तब हम इस आजादी का अज भोग कर पा रहे हैं, यह जो हमें सुतंत्ता मिली है, मौलिक अधिकार मिले हैं, यह सब उ मौलिक अधिकार मिले हैं, बोलने की सुतंतता मिली है, दूसरे मौलिक अधिकार मिले हैं, वो सब उन लोगों का किया हुआ है, उन लोगों के परिश्टम का हल है, तो इसको बहुत सम्हाल कर रखने की ज़रूरत है, दिकि हमारा देश जो है, युवाओं का देश माना जात और गांजी जी की सबसे बहुत सी खुबियां थी हैं, हजारों खुबियां हैं, पुरी दुनिया मानती है, देश तो मानता ही है हमारा, वो ये की जो भी काम कीजिए, जो भी अभियान चलाना है, जो बात लोगों को तक पहुंचानी है, उसको जन भागीदारी से जोड़िए तो आप देखें, आप निर्भर भारत लोकल और वोकल, जो तदान मंत्री के ये दो कारिकरम है, दूसरे कारिकाल में उन्होंने शुरू किया है, उसको आगे बढ़ाने के लिए वो अब लोगों तक ले जा रहे हैं, युवाउं तक ले जा रहे हैं, उनको ये समझाने की क कोशिश, बताने की कोशिश कि भवेश्य आपका है, इस देश को आगे आपको चलाना है, तो आपको अभी से अगर आप राष्ट निर्मान में लगेंगे, तो उसका लाभ आपको आपके आने वाली पिरी को भी मिलेगा, आपको याद हो कि एक समय जो है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के आंदोलन की शुरुआत उन्होंने की थी, तब भी सेल्फी बेटी के साथ सेल्फी कीच कर और पोस्ट कीजिए सोशल मीडिया पर, यह अभियान उन्होंने चलाया था और बहुत सफल हुआ था, जैसे ही किसी सरकारी कारिकरम में, किसी इस तरह के कारिकरम में जन भागीदारी हो जाती है, तो वो जन अभियान में बदन जाता है, उसका इंपैक बहुत जादा हो जाता है, आप सचता अभियान का उधारण देखिए, जिस तरह से उन्होंने शुरू किया और लोगों को जोड़ा, उसका नतीज़े यह है, कि वो सरकार से ज्यादा लोगों का अंदोलन बन गया है, तो यह जो जन जागरण की कोशिश है उनकी, यह जो जन भागीदारी की का उनकी शैली है, वो कारिक्रमों को ज़्यादा प्रभावी और ज़्यादा विस्तार देती है, और दूसरी बात आप यह देखिए, कि प्रधान मंत्री ने अभी में ही बोलते हुए यह बात का, उन्होंने कहा कि भारत जो है, यह हम सबसे बड़ी आबादी हैं, दुनिया में चीन के बात तो सबसे बड़ी डिमोकरसी हैं, बात इसकी नहीं है, उन्होंने कहा कि हम भारत जो है, वो जनतंत्र की जन्नी है, जब दुनिया में कहीं जनतंत् विवस्ताएं थी और उधारण देकर उन्होंने समझाया ये नई पीड़ी को जानने की ज़रूरत है जब उसको आप समझेंगे कि हमारे पुर्खों ने क्या हमको धरोहर दी है तो उसको सजोग कर रखने की इच्छा भी आपके बन में जागरिस होगी तो इस तरह से प्रधा में एक सांस्कृतिक चेतना का जागरन होता है और उससे देश के प्रती मोह पहले से देश के प्रती समर्पन पहले से ज़्यादा बढ़ता है तो यह जो 75 साल का का काट्यम है जो अमरित महुत सब का अभियान शुरू किया है प्रधान मंत्री ने वो आप देखेगा कि यह पूरा होते होते देश में एक बड़ा बदलाव आपको दिखाई देगा हास्तोर से युवा पीडी में जिनको इस देश को आगे ले जाना है तो प्रधान मंत्री जिस तरह से काम को कर रहे हैं यह यह देखे किसी सरकार के मुख्या के काम तक सिमित नहीं है यह यह एक तरह से कोई जननेता ही इस काम को कर सकता है कोई सोशल रिफार्मर जो सामाजिक सुधार का भीड़ा लेकर चलते हैं उस तरह का काम है यह सरकार चलाने के लिए तो उनके लिए कोई दिक्कत में थी सरकार चल रही है अच्छी और और उनको यह कारितरम लेने की या इतने बड़े पैमाने पर करने की ज़रूरत नहीं थी लेकिन उनको समझ में आ रहा है कि इस देश को मजबूत बनाना है अगर विश्व गुरू बनाना है अगर दुनिया में सबसे ताकतवर देश बनाना है आर्थिक रूप से सामरिक रूप से तो उसके लिए युवाओं को जगाना पड इस कारक्रम के प्रस्वत करता थे जैनीन रिसेंग